दुन्या जा सिंध्यों हिकर मुठ थी सिंध्य बचायो सिंध्यों कोमी आवाज रेडियो वाई साव सिंध्य लंडन रेडियो वाई साव सिंध्य लंडन पांजी नश्रात में सिंध्य स्यासत, समाज, इक्तिसाद्यात, तारीख, कोमी उमगुन आई इखिलाक्यात मुतलिक सिंध्य जी हकीकी तर्जमानी कंदे प्रोग्रामन के असराय तो बनायन लाई सिंध्य घण घुरन आई धर्तियसां प्यार कंदर अधीबन दानिश्वरन, सहाफिन, उस्तादन, वकीलन आई हर तपके जे मानवारन सजनन के सिंध में शवरी इनकलाब लाए सहकार जो सड़न्यों था अचोत गजी सूफिन आई संतन वारी सिंध्य जो ओज भिक मुठ थी वरी वापस आनवारे सफरजा साथारी बन जाओं एक नए सुबजी शुरात जो पड़ा लो घर घर गोठ गोठ आई शहर शहरताई पहुचायो शाल सिंधाबाद आई खुशाल किये सिंधी मानू सुख्यो आई सतावो थिये रेडियो वाई साथ सिंध लंदन पारां इमदाद अली ओडो अवांके भली कार्चमात हो सामाईन अजो के प्रोग्राम में कौमी दानिश्वर, जामी चांडे जो लेक्चर स्यासी समाज या स्यासी पार्टिन जो किरदार जे सिरे हिट पेश करे रहाएं हूं सामाईन इनसानी समाज एडन मानन जो अमबो या गुरो आहे जे के पांची सोच जे तबियत उन में हिक्बे का मुख्तलिफा हैं इनने जे बावजूद उननके गजी रहनो आहे हिक्बे जे ख्यालन जो ख्याल करनो आहे जी ओएं जी अन्डियो सहब हिक्बे जे इतराम करन वारो माहूल जोड़नो आहे एडने समाज में सियासी पार्टिन जो केड़ो किरदार बंजे तो अच्छोता कौमी दानिश्वर जामी चांडे जो कारा है तो है मालूमात संभरपूर लेक्चर गर्जी बुदाउं असान ये अलो के हिन जेको सियासी पार्टिन दे बारे में देका गुफ्तगुआ तर्वेता उन जो पहरे हो मौज़ों हूं दो असान दिसा हूं ता जेके चाहूं था असान सियासी समाज सियासी समाज जी अदावत के हैं थे थी चाहकर सियासी पार्टिन दरसल सियासी समाज जी शेकिल लाए हाँ इनर बारे में पर गलाएं था तफसिर सांदे उन्हीं मतलब चाहे आई ही नगाल की किसम जोगा सब ए असान या शे पाइजे पहनी पहनी तर्वित में या इन्सानी मौशरो दरसल एकड़ो इड़ो मानों जो अंबो हुआ गरो हुआ गरो हुआ घणामा गरो हुआ जे के मुखतलिफ भी आई है कभी खाँ ने कए जो एकभी सां मौार्टो तो मिले नहां कहें जी कब इसां सुरती मिले ना मिजाइटों मिले मुखतलिफ शेंग है मुखतलिफ यो एक डो फित्री मजहरा पर उन्हें जी बावजूद मुखतलिफ उसलामत किया रहे गड़ किया ले यह तांगाल पर कही यह कब एक हां मुखतलिफ होँआट यह बावजूद भे जैकि चैबुआ परमन बकाय बाहे मी जी ओ एजी अल्यो ताहां के हका रहा ताहां के जी है समझे मैं ताहिये जी हो मुखे हक होँआट पर जी है माँ चाहाएं तो ताह माई यह जिन्दगी पंजगोदा रहा छोधा साम मुखतलिफ है एकोब कहे मानुआते कहे फर्दते ग्रुहते तन्लुक नभी है जबरदस्ती न करे जबर न करे तो यह लाजमी कर यह न कर हा ताह उनके समझाए सगो था ताह उनकी काईल कर सको था ताह उनकी पहजे पासे कर सको था पर जेकन है तन्हब हुन जो रादो ना है तन्हब है ताह इन्सानी माशिर जो पतन पाहे तब मानू जो गर्दी जी रहन जो एक पंदास या स्पेस या हान जाहरा तब मानू गर्दी रहन यो बजाए निसादी जालना है ऐसा बाता है वरी रिफरेश करन जे ख्याल कहां तो वरी पुझते मोटी हो ठेला जिता पान पहरे पहरे तर्विती गाल में कहीगी तो इनसानी समाज जो सबक हां जे को बुन्याद आए जुज़ा है वो फर्दा है व्याद पहले शेटमान जीजाओ जेकोब आइए जोकुब आफ को अचछों जे कारो जे बूरो जे मजभी जे घत मजभी जे बुचछछरो जे सकाफती घरो जे घत गटो जे नेशनल सो जे अलब हुझे बे हुझे तो हमने अपनी पहली इपनाई तर्वियत प्रेनिंग में ये बात की थी कि इनसानी माशरे की जो बुनियाद है जो उसका रूट है वो एक फर्द पर है इंदिविज्जोर में ओराएं तो हम कह सकते हैं कि फर्द माशरे की सबसे चोटी अतियत है और फर्द माशरे की सबसे बड़ी अतियती है जितने अफराद हैं उतनी अतियति पहली है और एक फर्द एक काई तो इप्तिदाई इन्सानी माशरे में इन्सान को जरूत और कहते हैं कि तजर्बा इन्सान का उस्ताद है तो अवाईली इन्सान ने जो अपने जो उसके साथ मसायल थे दिश्वारियां दर पेश थी इन्सान को जो खत्रात लाहत थे परिशनिया लाहत थी तो इन्सान को एक बात जरू समझ में आई कि अकेले तोर पे रहना ना सिर्फ मुम्किन नहीं है बलके दुश्वार भी बहुत है आप तो समर करें आज की जमाने में 21 सदी में भी हम में से कोई ये चाहे कि मैं सब को छोड़ गए अलग जिन्दगी बसर करने का करता हूं गाला तो हम शायद जिन्दगी ना गुजार सेके मैं एक मिसाल दिया करता हूँ और वो मिसाल यू है कि आप सुबा जब उठते हैं नीज से और जब आप कुछ सोते हैं तो जब एक दिन की तो फैरस बना के देख लें कि जितनी चीजे हम कर्जियूम करते हैं इस्तिमाल करते हैं उन में से एक भी हमने नी बनाई यह आए रहा हिज्जे के शेम उसा खाऊं था प्यां था उताऊं यां था फूरोडी हिक्र जिए जिस एक दिन एक दिन का हिसाब ले ले तो एक दिन में जो इनसान आज के जमाने में भी हम चीजें इस्तिमाल करते हैं और जिन चीजों का हिस्सा है जो सहुलियाद हमें फराम की जाती है हम में से किसी ने उन में से एक चीज नहीं बनाई और अगर ये सब चीजें हम से अलग हो जाएं तो हमारी जिन्दगी अजिरनों है हम शायर जिन्दगी ना गुज़ा सके उस अलास के तो जो हमने पहली पहली अपनी तर्बियत में ये बात की थी कि इन्सानी समाज को जिस चीज ने जिस महर्रक ने इस बात पर अमादा किया था कि नहीं अकेले तोर पे रहना मुम्किन नहीं है आसान नहीं वो इन्सान की जरूरिया थी और जरूरिया फितरी है पिर आपको नीदा आईगी, सर्दी में, गर्मी में, तुफान, अबोड, जल्जलो, मौसम, माहूल, ये तमाम चीजे हम पर असन अंदाग होती है, हम किसी चीज से अपने आपको लातालो नहीं कर सकते, और ये ही एक, तो इनसान को ये बास समझाई के जरूरियात को पूरा क अकेले तोर पे मुम्किन नहीं है, इसका मतलब ये हुआ, कि कुछ और अफराद के साथ मिलके रिष्टा इस्तवार किया जाए, ताकि अपनी जरूरियात को हम असनी से पूरा कर सकें, तक्सीम करें लेबर की, जरूरियात की, या जमेदारियों की, कि आप ये काम करेंगे, इनसान को आगे किया, वो ये था, कि इनसान को ना सर्फ जरूरियात के पुरा करना था, बलके इनसान को खतराग का हाग थे, खतराग किस चीज़ से, खतराग माहूल से भी थे, मौसमों से भी थे, हालाग से भी थे, अफराद से भी थे, और जो सबसे कमजोर था, वो सबसे बढ़कर वनरबल था या मोहताज था किसी और के सामने कोई मारने चले, कोई मारना दे हमें कोई हमला ना करें, कोई छीन लाने और आप तरश्वबर करें कि 21 सदी में ये आल है, इन्सान का तो उस जमाने में क्या आल होता होगा इन्सान का जब अभी इतना तहजी बेनी बनी थी और इतना इनसान की सोच इस्तवार नहीं हुई थी तो जिस चीज़ को हम खानदान कहते है खानदान, फैमिली, कुट्ट मुचे बार, सिंदी मुने उसकी बुन्याद ये बारी है और हुआ क्या कि मर्द ने और किसी एक खातून ने मिलके एक खानदान की बुन्याद रखी, जो कि फितरी तालबी है और उससे जाहर है कि फिर खानदान आगे बढ़ता है खानदान बढ़ने से कुछ तो फाइदे हुए इंसान के एक तो जरूर्याद निस्पतन असान हुई पूरी करना तक्सीम हुई काम की, जिमेदारियों की ये भी ठीक हुआ तहफुस का एसास भी हुआ आप समझते हैं ने, जितना भी ठकती घर पे आएं तो आपको comfort zone फील होता है जाए आपको जुगी क्यों ना हो पहले जुपड़ी मुदी मालोगे तब मालो बाहरा माद अनमा भी दो ना पहले घर में दाखे से दो तो मालोगे सुकून नहीं दो देया हुआ कि आपको काम की तक्सीम हुई, जिम्यदारियों की तक्सीम हुई और इसी तरह से और फाइड़े हुए और जो इन सेक्यूरिटी थी पहले फर्द को उस तरह से नहीं रही एक फैमली को लेकिन जो मसला सामने आए हुई था कि कमजोर फर्द जिस तरह कम ताकतवर फर्द के सामने महताश था जिस तरह इन से क्यों था अब नई सूरत हाल में एक कमजोर घराना या कमजोर फैमिली अपने से ताकतवर घराने के सामने या फैमिली के सामने कमजोर थी और बेवस थी जब पोली ठीजा जो डाडों सो गाबो might is right ये पाक एशुट है ये सारी पहीलिया कहें क्यों बनी है ये भी सदियों के इनसान के तजर्वे से बनी है ये इनसान का तजर्वा है wisdom है जो फोक wisdom है might is right जो डाडों सो गाबो जिसकी लाठी उसकी भैस लेकिन इनसान ने चुपःगे नहीं बैठना था, इनसान एक खामच दो नहीं होना था, तो इनसान ने उसके बाद फिर सूचा कि क्यों ना इसका भी हल्व तलाश किया जाए, और हल्व तलाश ये किया गया, कि खानदानों, अफराद ने मिलके बनाया था खानदान को, और हांदानों ने मिलके बनाया ब्रादरी को ब्रादर लफ से आया ना ये ब्रादरी की बन्याद कूल पे है ब्लड डिलेशन पे है इतदाई तो होने अब तो ब्रादरी और मानों में फैल लिए लेकिन इतदाई जमाने में जो इंसानी निष्टे थे वो इनसान इसके खून से वाबस दाती अब मैं जिस आँगा जिस सारी बात की बात वो यही होगी जो हमारा मौदू है कि आगास अपने कहां से किया था खून के रिश्टे से अपन जो रखता असली में चेबा रत लांगी ते बरगवा पहंजो रखता पहंजो मारे च्छाओं में रखन दो यह सब्जे कि पाह का ठाया है यह सब क्यों बने इसी दिए कि इनसान को यह था कि जो मेरे अपना है आज भी मामसादी दो है खिला में जोकरी पाने जिनी गरवे तो लिए पहने उस्वाल कुछन दा अब पराईया पहंजी आए मात नहीं के लिए जपान माया मानों के तस्वरियों अब्लवात पराईया पहंजी यह बतलब अब्लवात यह क्या अपने खानदान से है अपना खून है यह कही बार से आई यह लोग का लोग समझते है तो यह ससला आगे बड़ा और यह बलड रिशन है खून के रिश्टे हैं उससे खानदान साजी हुई और खून के और चूंके अब हमारे मुदू यह चूंके जेंडर का नहीं है तो यह जो खानदान साजी के मरहले पर ही पिदरशाही समाच तश्कील पा चुका था जब जमीन पर इनसान ने कबस जमीन तो एक खुदुरती वसीला है हम सब कोई अपने साथ दी ले जागा तो जमीन तो करूनों लाकों सालों से यहीं पर थी हम नहीं होगे तबी करूनों अर्मों सालों तक रहेगी तो ये तो एक उद्रत का वसीला है तो इस पर कबजा कर ले ना ये भी बड़ी एक नजरादी सवाल है कि क्या किसी को हग पहुंचता है कि जमीन पर कबजा कर ले कोई हवा पर कबजा कर ले आप जमीन जो है मस्तकिल रिसोर्स है इनसानों के लिए तो हर नसल उसको इसको इस्टमाल करें तो अगले के लिए चोड़े दें उसको बेतर हालत में ये एक भी एक दुन्या में सोच है जिस पर दुन्या में लोग बहुत सुछते हैं तो ये खांदान के जमाने में पिदरशाही समाज तशीर हुई और मर्द का माशरा बनना शुरू हुआ हवातीन उसके जेर अना शुरू हुई और ये सुस्तला बना वहरा तो जिसको ब्रादरी कर देंगे तो आप उसके लफ्स की तश्कील से देखेंगे ब्रादर से बनाएं, ब्रादरी, ब्रादर बना भावरीव पिदर्शाही समाज जी शेकलाएं, परबार, तो ब्रादरी का भी कूल के रिष्टे से जो लोग आपस में थे, जेंगे वेडो चेबुआ सावट, अजीब चेबुआ, इपाई वेडो चाउँ दूआ, वेडो चा जब और हुआँनी समया है। मिसले असा वार्ट, माव, मादर, अंगरेजी अमाधरा, तरु अम्हाई जीब अशनी बनाएं, भी यानिवा भी माहितिन जीबहतिने, जेके बोलीग और बनाएं, लक्षएदे खिखना हूँ जेके बोलीग से खिखना हूँ, बनाएं पाना म एक कि राइटराजीर सक्केशल हो . अशां कुछ प्रेयर थासरी। था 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 वर शाय भृष्टा कि आज nggakछे हो खुछ हुछ. चुछ जा कलगरे. मात बतो आफन जए था हुणी है walkingit. अशां कि कलगवती, आज एला था हुगी है . तो मतलब बोलें जी पाना इमाइटी आए लिकर यह और बेवारे मुज़ू तो बोलें जा लफसे पाना में काफी कामन आए सुबारा वो अब ब्रादरी जो निजान वो सिस्टम वो आगे बढ़ा और उसके बाद हम देखते हैं कि ब्रादरी से भी कुछ मसाइल कम हुए और कुछ नए पैज़ा हुए किस तरह से हुए कि चुँके दाइरा वसी हुआ तो क्या हुआ कि उसमें निस्पतन तफसीम लेबर की ज़्यादा हुई अच्छा दुख सुक में एक दुसरी काम आना फर्स करें फोद्गी हो जाए तो आज भी ऐसा है के ब्रादरी सबाय आती है वेलो मुझो आए वेलो मातों खड़ा मानू खबरन नहों दिया कफ अंदफर केर प्यों करें इंजाम केर प्यों करें यह सब नहीं तो यह ताह के पहरें पाइं जो राद उकर मोझो परी ब्रादरीया मानू ताह वे सपोर्ट कर था तो सपोर्ट सर्स्थमा हो अई उनसां गड़ो कर ताहर रसन तो मानू के जिके खत्रात था जो खत्रात लहाग थे उसको किसी और तरफ से तो वो भी निस्बत अगए कि निस्वतन कम हु इनसान को असानी फ्राह होगी लेकिन दो काम उसके साथ साथ चल रहे थे एक काम ये था कि जो मैंने कहा कि पैचा की या जो पिदर्शाही माश्रा जो इस तवार उसके साथ हो रहा था तो आप देखेंगे कि हमारे उस राएथी निजान में हर्वर के हंजरा कोई बड़ा है बराज़ी आपको नहीं मिलती सिए घर पे भी कोई को बड़ा ëंगा बरादरी का कोई नको बड़ा होगा उसका कोई यकसरा पहुँं है लेकिन बड़ा होने का बड़ा शौकımız बड़ कि कमजोर ब्रादरी वैसी ही मौताज साबित हुई ताकतवर ब्रादरी के सामने जैसे कमजोर फर्द मौताज था वलनरबल था ताकतवर फर्द के सामने और कमजोर खांदान कमजोर था वलनरबल था ताकतवर खांदान के सामने तो आज जी आप देखे हैं कि 21 सथी के अदर पूली, भील, बेहगवार, ओडर, हैं तो भी ब्रादरी आने से, लेकिन वो के कहां तागर बार है, वो कहां मजबूत है, बागरी, तो जो तारीश हैं जिनको बिलकुल पस्पा कर दिया है, वो आप देखते हैं कि आज, वो भी आज के जमाने में भी कमजोर है, तो ये ससला बाराल आगे बड़ता है, लेकिन आप देखेंगे कि एक फैक्टर जो यहां हमारा, क्योंकि ये पुलिटिकल और सोशल एंथरापॉलजी का मौदू है, इसमें बहुत से इसके पहरू निकलते हैं, लेकिन जो हमारा अभी का टॉपिक है, वो ली है कि हम इस बात को समझना जाए हैं इस सेशन के इंदर कि पुलिटिकल सुसाइटी की फार्मेशन कैसे हुई है, स्यासी समाज की तश्कील कैसे हुई है, आप सब लोग स्यासी पार्टियों के फंदे, तो चूँकि आप स्यासी समाज का इसा है, तो उसको समझना जरू ही है कि स्यासी समाज तश्कील कैसे पाया, क्यों दिश्कील पाया और उसके डाइनमिक्स क्या है, उसके महरकाद क्या है अच्छा, हम आगे बढ़ते हैं तो खानदान भी खून के बना की बुन्याद के बना, जिस्ते के बुन्याद के बना और अच्छा, आप देखेंगे के जो अखलाकियाद है आम तोर पर हमारी मुर्वज जवायटी वो भी इनी जिनों से वापस्ता है बबाई पहंच जो आही परा हुआ है मुक्तलफ इन्जाद शिक्लिए हो लेकिन ब्रादरी से भी इनसाना काम बना नहीं तो जो इनसान का आफनी कदम था जो उसके बाद का करदम था वो ये था कि जिस तरह अफराद ने मिलके खांदान बनाया खांदानों ने मिलके ब्रादरी बनाई तो ब्रादरियों ने मिलके माशरी को तामे किया जिसको सुसाइड ही रहते हैं ये इनसानी माशरा क्या है इन्सानी माशरा दरसल किसी एक चीज़ का नाम नहीं इसमें हर तरह के लोग है हर तरह के खांदान हैं, हर तरह के ब्रादरियां हैं और ये शक्ले बंदी केई इस दौरान एक और काम हुआ जिस पर हम थोली सी बात करेंगे इस दोरान एक और काम हुआ इस तारी ससले के दोरान एक और काम हुआ है जिसको समयना जरूरी है और फिर हम आएंगे कि स्यासी समाज के तश्वीद कैसे होती है वो काम ये था कि इसी माशरे के अंदर कुछ लोगों ने कहा कि हम तो काम नी करेंगे जिसने कब्जा किया जितना वसायल पर उसने का मुझे क्या दरूत काम करने किया तो जो गमजोर है उन से काम लिए जाए मिसाल की तोरो ये जागीरदारियत का तसवर कहां से आए जागीरदारियत से पहले गुलामी का समाज था तसवर कहां से आए वो तस्वर यहां से आया है कि जिसने जमीन पर कब्जा किया उसने कहा कि अब बेरे जमीन तो मेरे पास बहुत है मैं काम किम परूँ उसने जो अपने से कंजोर लोग थे उनको गुलाम बनाया कि तुम काम करो इता हाने बड़ी गारा हारी हिस्सों मिले दो इसी माशले के अंदर हजारों साल तक यह तस्वर मुझूद नहीं था कि जो आपकी जमीन पर काम करेगा उसका कोई शेर बन सकता है वो हिस्सेदार बन सकता है वो तो मुकमल गुलाम था आपका जो आप चाहे तो उसको मार दे चाहे तो उसको खाना दे चाहे तो ना दे और यह सारी शक्रीफ हमें तो हम देखते हैं कि इसको कहते हैं तो इसका मतलब यह हुआ कि एक माशले का ऐसा हिस्सा पैदा हुआ मरात याफ़का प्रिबलेज़ जिसने काम करना चोड़ दिया और जिसने किसी और के काम के बल्बोते पे जीना शुरू किया कबजा करना शुरू किया वसाइल को लूटना शुरू किया और इसी को हम कहते हैं तबकाती समझ किलास सुसाइटी दरसुन है क्या हुआ किलास सुसाइटी को समझने का आसान सा दुस्वा यह है कि छोटी सी अकलियत जो वसाइल पर काबज है वो कहती है कि मैं काम नहीं करूगी और बड़ी अक्सिरियत जो वसाइल पर काम नहीं हो सकी उसको आप कहते हैं यह आप ही काम करोगे मैं तुम्हारे काम के बल्बोते पेजी हुगा और सारे मजलू कुगा मुलाब पे खासी करूगा उसको हम कहते हैं कि ये तबकार जिमारे जिसके जिस से तबकार बने है तबकार भी अच्छा बाते हैं मैं आपकी तरफातो यहाँ सबाल बने है अब तबकार के साथ साथ जाते जाते मली है और अब जिसको कभी लेकरते हैं जाते आप देखेंगे कि कुछ जाते हैं जिनके नमों से शनाफ्त होती है उनके काम की बबाई कुमः पगानल तुरों तुरों हें घुम्य या तो अधानलों नाइवर्ण कंड़ी आतो ये कोरिय without到底 the मंगनहारा तभी मंगनहारा मना मंगनहारा परमांजे पूशन नियमार माकर में जाय बजाय बजू, गुज्राधा लोहारा तह उखक Championships करे तहां तmotratoे को अवाईली जमानी जो अवाईली जमानी था तो ये सारे वो धाते बनी है वो जाते असल में काम से बनी है आप क्या काम करते हैं वहां से आपकी जात बनी आपकी शनाप भी बनी और ऐसी जातें भी हैं जिन से मालूम नहीं होता कि ये काम का रखते थे जैसे मैं अपनी मिसाद देतू चांडी उजाट से कुछा वोते हैं यह तो खेल्जा है यहाँ ने कि लेकिन ने करा हूं हुआ उमन करा हूं कोई कोई और माइंट करें इसके पिसने पहले मेरे अपनी बात परी अपनी विशाजी मेरे रिद्र गॉट है अने चाहिए ने ने करें जाए को लिख शाहिए पर तादसे लोग लेकिन आप देखेंगे के मजमुई तोर पर जाते हैं दो पिसेंट एक जिनके नाम से मालूम होता है कि ये क्या काम करते थे या करते हैं और बहुत सी जाते हैं कि जिस ते मालूम होता है ये क्या करते हैं जाते बनी इसी तरह से अच्छा इसी तरह पिर तफ्रीक और डिस्क्रिमिनेशन का जो तसमण है जो आया है समाज में वो कैसे आए सही घट जाता यह उची जाता पपा कुदरत तक है कि घट जाता रखे वा बागणी जो बार बिगिये जमन दोआ बाकशाह जो बार बिगिये जमन दोआ जमन वक्त कोई बेखा मुतलब नहों कि सजीजे का तफरीग है यह इन जमाने में थे थी माशने में थे जमन दोग घट जात उंची जात वदी जात आई घट मानू घट जात पज्यात जबा कमी कास्विए माना का तस्वर करो तर हदी सहे तर अल्कासिभ हभी बुलगा है जिब को पोरे तो करे वो खुदा जो दोस्त हभी बाउने गट जो कम धुब करे ऊकमी यह घट्ट जो करे अई तांको इतर तो ही आप माज़ों यह थाना शूरू थे हो उन्जा दायरेक्पन शूरू था हाई चोड़ा थे कि लोगो जमान वच्छत हो जड़े मारू पजा तस्वर पेश करें तो इनसान वे तो सुचिंग टर्ब हस दिया इनसान चोड़ बाकिसे जहान का मते भी शूरू जे शूर पेवे कि हुजे आप और इजार करें अजान के फ़दा पर पर इसान जो स्वर हो उत्व हुजे आप को खबर पह पर इंसान के शूरू ते हिए लो जमाने वचो तो सभी आ जामे इनसान के श़व हुए तो में जार दो वद्डी बेके को ज़ए आथ अबर पैया तर उनके वाए तो इनसान जी का सबखा वदी का मिरासा वो वर्सवा उन्यों वो इस वजव हो उसे शवव है तो हम कह सकते हैं कि इनसान एक बाशवर हस्ति है एक ऐसा वजूद है जो स तो जो सोचे का वो तसवरात के पेश्ट करेगा यह आए रहा है जो सोची दो वो जरूर तसवर पेश्ट कर दो तो जब इनसान ने अपनी सोच की बन्या पर तसवरात को अभी मैं तालिम की बात ने कर रहा हूँ ना मैं अभी इल्म की बात कर रहा हूँ अबी ना तर्रीर की बात कर रहा हूँ मैं बात करना हूँ तसवरात के चरने की इपनाई जमाना इंसान का जब इंसान ने तसवरात तसवरात से पेले की भी स्टेज है वो है तखैुल की मुशायदा तखैुल और इमेजिनेशन और फिर उसका उसकी बुन्याद पर आप तसवराद को पेश करते हैं तसवराद दो किसम के हैं एक वो जो भुशायदे से आते हैं आप किसी को दिरचस्पी हो अगर हो तो ये फलसफे का पूरा मوضوع है फलसफे में ये एक शाफ है उसको कहते हैं इपिस्टेमलाजी कि इसको उर्दू में कि इल्म इं इन्सते को हैं इन्सान को इल्म किसके इन पर कि इनके सोसे नालेज आएं नहीं पन्ट हवास भी आएंगे शेती हैं हांतु। सब्सक्राइब बद्छा पर देगे इच्छाईए तो मां बाहरा भी गालाई के यह जो आए उन्हें के हिटे लिए उन्हें आए न्हें आए बड़ाय रास ता जिए भूशाई तब पर इन्सान एकी सलायत कब बाका मागा आए तक इसान नब्दे से नब्दे नब सुम्हे नब चक्थे तरहें बित्त सवर करे सके माना इनसान ने जो शोर माहोन जोर को मुताज ना है एक शेतान चीया एक शायरिया एदबा तखेली पेदाबा आये जो को रहते हैं नहीं आस पास पर है इस जाहर जाहर पर मुझे मतलब आता है लाजमी ना है तो जे को खयाल मानू पेश करे वो पहजेई माहूर मा पेश करे है वो कहें तसवराती माहूर खयालाने सके तो तो इनकी चाहूँ था इनसान ती कॉगनिटिव इनसान ती दाखली जिखा तरकी थी डिवलक्त थे इनसान इंसान जो सोच अमल तेज थो हाने जो नहीं मानों तसवर पेश करना शुरू करा ही दिर्चस्प डालाए जता सा जो मौज़ू नहीं थे माहने इंदुस्पनियत इखताम थे वही हूँ जो जो नहीं इंसान सोच नहीं शुरू करे हो यह प्राइब भी भी बेड़ बजह दालुक मुझे शुरू किसी और अपनी दोस्ती पसंद है आप कहते हैं यह शख्स मेरे ब्रादरी का तो नहीं है लेकिन इसके तस्वराद मुझे बहतर लगते हैं एक शख्स के बारे में आप कहते हैं यह मेरी जाता भी नहीं है एक सुरत हाल सामने आई कि अभी तर तो आप सोच रहे थे कि यह सब कुछ बलग है फून है पहांजो बारे च्छाओं के रिकन दो रत्दानी के बार दौा यह क्या हुआ कि फिर एक जमाने में आके आपने सोच देखना शुरू किया कि नहीं आपका फून का रिष्टा भी है लेकि शायद फून के रिष्टे से बढ़कर रिष्टा तस्वरात का रिष्टा है जो आपका हम ख्याल है आप जी की तरा सोचता है आप रोता है कि इस से मेरी ज़दा मेरा रिष्टा बढ़ता है तो हम कह सकते हैं कि जो रवायती इंसानी समाट था जो सुसाइटी थी जो खूम के रिष्टे से बनी थी या कृत और काम से बनी थी अब एक और स्टेज आई एक और दौर आया जब इंसानों के रिष्टे तस्वराद और आइडियाज के बुन्त की बुन्याद पर भी बना शुरू हुए एक शख्स जैकी जर्मनी बाइगा ठीका? यह जर्मन और जैक मुझे जहर बिले जोसारे पाड़ ले तो मुझे इने समदी के पेश्टर तो चुनो को आए मुझे ना मुझे पर ने घरे भाती हुझे पर अइडियाज मिलन तो मुझे आउन साना हुझे रूपरटबल ही चाहे इन जो मत्तब यह ज़िए यह ज़िए नए समाज जो शुरूआत हुई जह समाज जो बुन्याद रखते, बलडते फूनते, दिश्टरते नहो पर आइडियाज नहों होईано यह जो कि नहीं गाल कि देखित कापाज जह तहाँ शांहेज़ी परो था अर्मी की हुझे फार्सी की हुझे अंक्रदी की हुझे था कहाँ भूली की हुझे तहाँ रवाब सात गाल के थि तो हामिल्याज मिल्देозм रूमी के 800 साल्टिया है मुहारा लुड रूम यह 500 साल की जाए भब फरीद जढ महाई की शार के जादी की यारी बावा भरी फञार साल प्रण असान Tá 17 करना जटें आ दोहा करो टाह तो आ तो चाह प्रादा तो आउ मैं आइस की वी तो मेरे यार भी तो काफी अठी ही सब्सक्राइड को पाइट करो सब्सक्राइड है पडरो Wढै तो सथी पडो कैस्पोड़ो ख्यान पड़ो उर्फी पड़ो गालेप पड़ो मीर करने लटिव छामि पड़ो यह पलो तो कि रूह जमीजे आप देए इस इम्रोन कैस पढ़ो, साधी पढ़ो, छ्याम पढ़ो, उर्फी पढ़ो, गालिब पढ़ो, मीर पढ़ो, लतीव साही पढ़ो, त्यार के पढ़ो. तो तोणके रूख जमीन ते आप देते हैं कि ये क्या चकर ना मेरी जाद के ना मेरे फूर के ना मेरी ब्रादरी के ना मेरे आसपास रहने वाले ना मुझे बैलिफिट करेंगे डाले की ना मुझे इसका मतलब कि इनसानी माशरा अब कुस नहज़ पर पहुँचा कि जहां रिष्टे अपनी शगल तब्दिल कर रहे जा पहली वाली काइन थी उसकी एक्टेंशन हुदी उसको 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 उसने एक और कदम और आगे बनाया और हम कह सकते हैं कि जो हमारा आज कभी का मौज़ू जिसके लिए मैंने सारी कमीद वानी है Formation of Political Society स्यासी समाजी अलावत स्यासी समाजी तश्कील छाते या इंतियास पर लेटो हिंग्डी पार्टी उमें बड़ा सिंग्डी पार्टी उमें बड़ा ताहां कि पर ने घरें बाती साँ एडी नोजे उनसे तर जितनी ताहां कि पर ने हम खयाल साथी साँ होगे ताहां पिठाएगा ताहां दूसा पिठाएगा पार्टी उन्हें यह ताहां कि ने गौर कोई दी रचाएगा तो हम कह सकते हैं कि जो Political Society है जो स्यासी समाज है अब वो तो उससे भी आग़ी शकल है क्यों? कि मैंने अभी बात की यह सिर्फ आईडियास थी तस्वराद तस्वराद के बाद पिर एक दर्जा आता है डजरियाद तस्वराद तो आंच सी किज़ है तस्वर तो आता है यह निजो यह निजो ऐसास ए तस्वर का आई लगा की राज़ाद अच्टेन निज़ाद लेकि एक जमाना ऐसा है कि जब इनसान ने अपने समाजी शवूर की तश्कीर की अपने हालाँ को समझा उसके महरकात को समझा उसके वजुभाद को समझा उसके अस्वार को समझा, उसके हल तलाश करने की कोशिश की और अपने तस्वराद को बढ़ा के वहां पहुंचाया जहां हम देखते हैं कि जिसको नदियात कहते हैं आजलाजीज, नदियात दुनिया पे देखे आजलाजीज आएंगी मिसाल को मर्जार बे नदियाएं निससाल को सोशलिजम नदियाएं लिबराइसम नदियाएं कंसर्बेटलिजम नदियाएं तसथ इसकोनि annat जिसकोन free चापभी मैं यह नहीं कह रहा हूं कि नजरियात अच्छे हैं वोने कौन से हैं मैं कुस सदा की बात कर रहा हूँ कुस नहशी बात कर रहा हूँ जहां इंसानी माशरी में नजरियात तश्वील पाए मुखत गुरों के दर लिया और जब नजरियात बने तो हुआ ये कि जो माशरी की सफबंदी जी वो जरा असर नौता मिली वो जो पहले फूल के गिरती वो उसने जैसे जैसे अभी आप बैठे हुए इस वाल के लिए आप ने बैठे हुए तर्टीब से लेकिन अगर आपको मैं कहूँगे जो पहले जो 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 तो ये भी एक नया बरता था जब इंसानी माशरी में इंसान दे देखा के जन्स की बुन्याद पर सिंद्ध की बुन्याद पर काम की बुन्याद पर फून की बुन्याद पर जाद की बुन्याद पर खान्दान की बुन्याद पर ब्रादरी की बुन्याद पर तो हम पहले से ही एक साथ गरोओं में हैं लेकिने नई गरोफ हाजी हुई नई गरोफ फार्मेशन हुई जिसको हम कह सकते हैं कि स्यासी नजरियाद की बन्याद पर लोगों के ग्रोव बने स्यासी पार्टिया क्या है स्यासी पार्टिया भी वैसे ही प्रादरी आए लेकिन उसकी बन्याद फूर पर नहीं उसकी बन्याद हांदान पर नहीं ये एक बड़ी दिल्चस्प सुरुदियाल थी कि इनसानी माशरे में एक नई तर्टीब सामने आई कि आप जो है वो देखते हैं कि ये समाल कर दो तो हम, मैं इस बात को यहां खत्व चालगा कि हम कह सकते हैं कि इनसानी माशरे के अंदर जो स्यासी माशरे की तश्कील थी जो इनसानी माशरे की तश्कील थी उसकी बुन्याद स्यासी रिष्टे है और स्यासी रिष्टों की बुन्याद स्यासी नजरियात और नजरियात का की नहीं है ये तो मैं अभी सिर्फ बात करा हूँ political society के कि स्यासी समाज की तश्कील वहां हुई जहां आपके रिष्टों की बुन्या स्यासत है या स्यासी अफकार है या स्यासी नज़ियात है या मफदात है लेकिन उससे भी एक advance level है और वो ये है कि अगर आप हम ख्याल हैं लेकिन मुंतशिर हैं किसी काम के रही है है कि तो आप लग्षा लेकिन आप उसमें मिल दे की नहीं है बेटे की नहीं है मुंत़का लायबल टेहीं ही करतेए मुंत़का हदफ टेहीं है मुंतरका आपकी मन्로म ल Не है तो प्र आपका आप कहां पहुँचीगे तो political society की का कमाल ये भी है कि ना सिर्फ आप एक स्यासी समाज की तश्कील करते हैं ना सिर्फ एक नई बुन्याद पर एक साथ गुड़ते हैं जिसकी बुन्याद नजरियाद पर हैं लेकिन आप एक नए जापते के अंदर भी आजए हैं एक नया discipline आपके अंदर आपका है अच्छा मैं फुरी सी सब्सक्राइब कर लो discipline हर समाज के खाने में है खानदान का discipline नहीं है ना बेटी बेटाई भाई भेड़ाई मावाई पिया ववाई मितां सिर्फ खानदान के अंदर भी आप देए एक तरह का गयर तहली एक जाफ़ता है कि आपकी वदूद क्या है भेड़ भाज अच्छों पार लुकिया उड़ो मा एक पीड़ों पिया उड़ो जार एक पार लुकिया उड़ो फैमिल्यों पिया उड़ो आने जहजे पिप फॉन भी गिती वगी विल्ल मा ली ओपिशव शाफ़ी तो रूली वे अच्छा तो हम को एक बात कि परहादा तो सिर्फ अफकार काफी नहीं नजरियाद काफी नहीं नजरियाद के सासा जाफ़ता चाई अच्छाई, इसी तरह मैं मिर साथ हूँ आपको जो च多त ही सामध Democrats पर लचायर भbonे हैं तो चूँ साणगां। जापता था ना यह है जो ब्रादरी आपके उपर रखती है यह आपके जापते हैं यह डूज हैं यह आपके डॉंट्स हैं इस यू के लू दिस यू के नॉट यह आपके लिए और करेंगे इन आपके करेंगे तो आपको ब्रादरी निकाल देगे जाक्षिए उसके विए हम देखते हैं के इसी तरह माचारे के जाक्षिए भी है अब वो element बात के बहुत से लोग उनको follow नहीं करते हैं और जाक्षिए पी बुरे भी है देखे जाक्राइब चलते हैं आप अंद्ञे बान आनले को आठाहिते हैं इस सियासी समाच की तशकी पर जहां लाप उल्मिजा senin जहाए a नाु हम देखते हैं कि इस तरह ही जो सियासी समाच की तशकील हुई उसके अंदर जहां मुश्टरका नए रिष्टे बने जहां अफ़कार नए आए वहां नए जापते भी साथ आए उसको हम पार्टी का दस्तूर कहते हैं जिस पर हमारे सेशन होगा कल पार्टी जो आईं चे बहुत है मेनिफस्ट उना आईं यहां पार्टी जो जथ अधू पार्टी जो आईंडिसले हुदूद जो जो दाइवं थी जो आए द्वा मेंबर को मठी एक पार्टी ज़िए सवरह आए कि यह पार्टिकल पार्टी के मतलबाद तो जहीं जापते जी अंदर मेंबर का रखी है सर्वराह या प्रेजिदेंट चेर परसंताई सबहेंगा बिल्कुल यह जिया जमूरी रियास्त जी अंदर फर्द का रखी है कि वजिर आजम ताई जी या सदर ताई सब कानू जेंदर उता है जे को मिन राकिक दो वू कानू जे फक्ड मेंदर को यह जाएसे समाज जेंदर ताय जिसको है जिए इसको है कि पुल्टीकल सुसाइटी अब मैं यहां खत्म करता हूं पर सवाल अखले रिथे हैं कि दुन्यार स्यासी अफ़कार के रिष्टों पर लिए या स्यासी मफादात के रिष्टों पर लिए और ये इस लिहास से बहतर है कि इन्सानी समाज को कि तमाम मसाइल को फून के रिष्टेहनी कर से कि इन्सानी समाज को फिकर चाहिए उसको अफ़कार चाहिए उसको नजरिया समाज की शिकल चाहिए जो उस मसाइब को उनको समझ सके हल कर सके तो आप इस लिहाद से कुछ नसीब है तमाम दोस्त बैठे हुए है कि आप एक स्यासी समाज का इसा है जब आप स्यासी पार्टियों के मंदर है तो इसका मतलब यह हुआ कि आप वो लोग हैं कि जो आप गलाएटी समाज से कटी चुके हैं लेकिन उसके साथ-साथ आप एक नए समाज के अंदर लिया चुके हैं जिसको हम कहते है पुल्टिकल सुसाइटी स्यासी समाज तो इसका मतलब यह हुआ कि आप एक लिहाद से पूल्टिकल सम्देख में님났ट लिने न मतलेए शियासी पार्टी का इंतखाब वो बाहर काम है जिसका इंतखाब आप करते हैं आप कहते हैं कि मेरे नजरियाद मिलते हैं मैं इस पार्टी के साथ सोच कि में मुमासलत है में तर्जी ये है तो इसका मतलब यह हुआ कि एक लिहास से पुलिटिकल जो पार्टी में आपकी वेमर्शिप है अफिलिशन है वो इस लिहास से भी है कि आपने अपने तोर पर अपने रास्ते का तायून किया है कि याद रखिए मुस्तक्बल का समाज जो है वो फून के बिन्याद कर सिर्फ इस तबार नहीं होगा दिन बद्द जाहरा फून रियलिटी है इसलिए वो तो हमेशा रहेगा कि आपके रिष्टे हैं नेचरल रिष्टे हैं वो आपके आप जा रहेगे हो रिष्टा है अब फर्क सिर्फ एक यह है जो मसला यह है कि पुलिटिकल सुसाइटी एक कम्पिटेटिवी स्पेस है एक ऐसा स्पेस जिसमें तकाबल लगे से मुकाबला आए एक फुर्ट है इस मारे इसी हाल के अंदर आप दोस्त बेटे हुए हरे के अपनी सोच है है तो इसका मतलब यह हुआ कि पुलिटिकल सुसाइटी का एक और असूल हमें अपनाना होगा और वो यह है कि जीओ और जीने दो और जहां आपको अपने असूलों अपने अफकार और नजरियात पर परतंजीम के साथ वाबस्तिता है वहां यह हग आप किसी और को भी देंग कि आपका भी यह हक है कि आप अपनी मर्जी से ज्वाइस से अपने रास्पे का इंतिखाब करें तो अगर महजब पुलिटिकल समाज या जमूरी पुलिटिकल समाज के बात करेंगे तो उसका यही उसूल है कि हमें जहां अपने सोच अपने अफकार अपने जजलियात और पार्टी के जाप्तों के अंदर रहने का हक हासल है वहां में दूसरों के इस हक को भी तस्नीम करना करेंगा कि कैसे हक्मे अफकार को पैला देगा कैसे लोगों को कायब प्रस्त है और आपका फर्ज़ बीए लेकि किसी भी फर्द या ग्रों के उपर आप जबर जबर ये मुसल्ब नहीं कर सकते कि आपको ये काप करता पड़ीगा और यही पुलिटिकल समाज की इसलिए हम कहते हैं कि जो डंडे से आएगा जबरदस्ती करेगा वो हमारा सगा भाई में लोगा वो फाशिस करेगा वो फिस्तायत है जबरदस्ती ना दी में है जबरदस्ती ना किसी समाज के और चीज़ में है जबरदस्ती कहीं भी जायज नहीं दुन्या किसी मज़भ में इसको जायज करा नहीं दिया दीन में करा नहीं दिया इसी तरह स्यासी अफ़कार है स्यासी अफ़कार है स्यासी उसूल है तो एक महजब स्यासी समाज का उसूल ये है कि वहाँ जहां हमें अपनी सोच पर रहने का हथ है वहाँ बात्युका इतराम करना पड़ेगा तो मैं इसको यहाँ एल कर रहा हूँ सामई नमा कौमी दानश्वर जामी चांडे जो स्यासी समाज में स्यासी पार्टिन जो किरदार जे सरे हिट लेक्चर बुदी रहा हुआ उमें तावाँ के हिक जिमेवार हिक बेज एहतराम एं सहब वारे समाज जोड़न लाए स्यासी पार्टिन जे हकी किरदार बाबत मालूमात एं रहनमाई हासुल थी हूंदी प्रोग्राम जी पुजानी है ते पंजे मेजबान इमदाद लियोडो के अजाज़त दीन दा शाल सिंद आबाद हैं खुशाल थी है सिंदी मानू सुख्यों हैं सताब हो थी है सदाइंगर